Hello everyone, welcome to my channel. आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर 5। ओके, ये है brain teaser unit 11 profit and loss और brain teaser का ये थर्ड वीडियो लेसन है। इसके पहले का जो वीडियो लेसन है उसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, हाँ तो फिर आप आई बटन को क्लिक कीजिए, यहाँ से भी आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग पढ़ेंगे क्वेश्चन को और समझेंगे और फिर सॉल्व करेंगे। कहता है a man purchase 7 two stools. Okay, कितने स्टूल्स खरीद रहे हैं? 7 और 8 टेबल्स। ध्यान दीजिए, टेबल कितने खरीद रहे हैं? 8। तो दोनों का नंबर हमको पता है। फिर कहता है the cost of one stool was rupees 150। Okay, one stool का कॉस्ट कितना है? 150 रुपीज़। क्लियर। और दूसरा कहता है cost of one table is, uh, one table was 280। Okay, दोनों का कॉस्ट दे दिया है। अब फिर क्या कहता है, if he sold all the stools and tables for rupees 3100, ये कह रहा है जितने भी स्टूल और जितने भी टेबल को खरीदा गया वो सबको सोल्ड कर देता है, यानी बेच देता है। कितना में? तो 3100 रुपीज़ में। अब कहता है फाइंड हिज गेन एंड और लॉस। तो इसको गेन हो रहा है यानी कि लाभ हो रहा है, या फिर लॉस यानी हानि हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे हम लोग को बताने हैं। तो पहले हम लोग को क्या करना पड़ेगा, कॉस्ट प्राइस निकालना पड़ेगा, कितना कॉस्ट हो रहा है। ओके, तो आइए हम लोग कॉस्ट प्राइस को पहले कैलकुलेट कर लेते हैं। तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, पहले टोटल कॉस्ट प्राइस लिखना पड़ेगा। ओके, तो आइए टोटल कॉस्ट प्राइस कैसे लिखेंगे, तो देखिए कितने स्टूल्स को खरीदा जा रहा है, 7। तो हम लोग 7 लिखेंगे। ओके, और वन स्टूल का क्या प्राइस है, तो रुपीज़, रुपीज़ 150। क्लियर। तो 7 से इसको हम लोग मल्टीप्लाई कर दिए। फिर हम इसमें ऐड करेंगे, क्या ऐड करेंगे, आ, टेबल का कॉस्ट। ओके, तो कितने टेबल्स परचेज किए जा रहे हैं, 8। तो हम लोग यहाँ 8 लिखें और कितने से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो टेबल का, एक टेबल का कॉस्ट कितना है, रुपीज़ 280। ओके, हम इससे क्या करेंगे, मल्टीप्लाई। तो ये हमको टोटल कॉस्ट मिल जाएगा किसका, 8 टेबल्स का। ओके, चलिए हम इसको कर लेते हैं। तो अभी ना हमको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो 15 का टेबल 7 टाइम्स पढ़िए तो आपको कितना मिल जाएगा, 105। और एक जीरो आप पुट कर लीजिए, तो ये क्या हो गया, 1000 यानी रुपीज़ 1050। ओके, ये आ गया आपका कॉस्ट कितना, 7 स्टूल का। फिर इसमें आप ऐड कीजिए, क्या ऐड कीजिएगा, टेबल का कॉस्ट। तो टेबल का कॉस्ट देखिए 280 है और 8 से मल्टीप्लाई करना होगा, तो आप यहाँ पे मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये है 28। ओके, और मैं इसको मल्टीप्लाई करता हूँ 8 से, तो क्या हम लोग को मिलेगा, देखिएगा 8 8 जा क्या हो गया ना, 64, क्या हो गया यहाँ पे 6 आ जाएगा। ओके, फिर आप देखिए 8 टू जा कितना हो गया, 8 टू जा हो गया 16। ओके, 16 और 2 आपने ऐड कर लिया, यहाँ पे 6 ऐड कर लिया, तो आपको क्या मिल रहा है, 22। तो 22 पुट कर लीजिए। ओके, और आप ध्यान दीजिए यहाँ पे एक जीरो है आपका, तो यहाँ पे एक जीरो को लगाना पड़ेगा, तो आपके पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 200, पहले 240 ट्वेंटी फोर लिखे, फिर एक जीरो लगा दीजिए, तो आपके पास क्या आ जाएगा, टोटल अमाउंट आ जाएगा two thousand and two hundred and forty. Okay, ये आपका आ गया टोटल कॉस्ट कितना, 8 टेबल्स का। क्लियर, समझ गए। अब इसको हम ऐड कर लेंगे, तो ऐड करना बहुत ही आसान है, हाँ ना। हम लोग को कैसे लिखना है, कॉलम मेथड में लिखना है। आप देखिए कॉलम मेथड में वो लिख चुके हैं, ऐड कीजिए तो क्या आ जाएगा, ये जीरो जीरो, ये नाइन हो गया, यहाँ पे टू हो जाएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा थ्री। तो देखिए क्या हो गया, टोटल हो जाता है रुपीज़ ये हमारे पास three thousand two hundred and ninety. Okay, ये क्या हो गया, कॉस्ट प्राइस। देख लीजिए टोटल कॉस्ट प्राइस आ गया। अब कितना में सेल किया जा रहा है, तो rupees three thousand and one hundred. तो अभी आप देखिए कि आपका सेलिंग प्राइस कम है, यहाँ पर हम लोग एक सेंटेंस लिखेंगे तो एंड सेलिंग प्राइस देख लीजिए कितना है, सेलिंग प्राइस है three thousand one hundred. Okay, तो यहाँ पे क्लियर है कि सेलिंग प्राइस आपका कम है, selling price is less than cost price. Okay, तो अगर सेलिंग प्राइस कम होता है, कॉस्ट प्राइस ज़्यादा होता है, तो उस कंडीशन में क्या होता है ना, लॉस होता है। तो लॉस को हम कैसे निकालते हैं, हम निकालते हैं selling cost price minus selling price. Okay, चलिए आप माइनस कर लीजिए। तो कॉस्ट प्राइस कितना है आप देखिए, कॉस्ट प्राइस हमारे पास है यहाँ पर three thousand two hundred, three thousand two hundred and ninety. Okay, इसमें हम माइनस करेंगे कितना, rupees three thousand and one hundred. तो माइनस करना बहुत आसान है, यहाँ पे माइनस कर लूँ मैं, ये देखिए यहाँ लिख दिए three thousand, one hundred. Okay, अब चलिए माइनस कीजिए, तो zero minus zero zero, nine minus zero nine, two minus one that is one, three minus three that is zero, उसको लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो क्या हो गया, रुपीज़ वन हंड्रेड एंड नाइन्टी। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, rupees one hundred and ninety. Okay, ये क्या आ गया अपना, ये आ गया आंसर, यानी कि लॉस निकल गया। ओके, तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को बनाते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो हमारे पास क्वेश्चन है, an engineer spent rupees twenty four thousand and five hundred to assemble a computer. Okay, एक कंप्यूटर को असेंबल करता है और कितना रुपीज़ लगता है उसको कॉस्ट, तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड। समझ गए। आगे कहता है he sold it at a profit of rupees eight thousand two hundred and fifty. इतना रुपीज़ प्रॉफिट लेकर के वो इसको सेल करता है। फिर कहता है at what price did he sell it, कितने प्राइस पे इसको उन्होंने बेचा है। ओके, आने हम लोग को सेलिंग प्राइस निकालने के लिए कहा गया है। तो हम लोग पहले नोट करेंगे cost price of computer is this, profit कितना हो रहा है eight thousand two hundred and fifty. Okay, हमको निकालना है सेलिंग प्राइस, तो सेलिंग प्राइस हम लोग निकालते हैं कॉस्ट प्राइस प्लस प्रॉफिट करके।
ओके, ये हमारे पास फॉर्मूला है। तो कॉस्ट प्राइस कितना है, rupees twenty four thousand and five hundred plus हम इसमें क्या कर लेंगे, एट थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी को ऐड कर लेंगे। तो आप जब इसको ऐड करेंगे तो ऐड करने के लिए आप क्या करेंगे ना, कॉलम मेथड का यूज़ करेंगे। ये देखिए, है ना, आप इसको यूज इस तरह से पहले लिखिए, अब इसको ऐड कीजिए जीरो फाइव टू सेवन, यहाँ पे eight plus four that is ये हो गया twelve, carry over one, one plus two ये थ्री हो गया, thirty two thousand seven hundred and fifty. तो ये हमको क्या मिल जाता है, thirty two thousand seven hundred and fifty rupees, यानी इतना रुपीज़ में सेल किया गया। ओके, तो अपना आंसर बन गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगला क्वेश्चन आया, man sold bag for rupees seventy five rupees. Okay, देखिए तो आगे कहता है at a loss of rupees twelve. फिर से देखिए, a man sold a bag for rupees seventy five, seventy five rupees में बैग को वो क्या करता है ना, सेल करता है यानी बेचता है, और उसको कितना लॉस होता है, ट्वेल्व रुपीज़ का। कहता है find the cost price, cost price हम लोग को निकालना है। तो हम लोग सेम फार्मूला यूज़ करेंगे जो हम लोग पीछे वर्कशीट में यूज़ किए हुए हैं, और वो फार्मूला क्या है तो आप देख लीजिए। हमारे पास ये फार्मूला है, सेलिंग प्राइस निकालने के लिए दो हैं, एक प्रॉफिट के केस में और दूसरा लॉस के केस में हम लोगों ने यूज़ किया है पिछले वर्कशीट में। ओके, और यहाँ पे कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए दो फार्मूला है, एक प्रॉफिट का केस में और एक लॉस का केस में। तो यहाँ पर क्या है, हमारे पास लॉस हो रहा है, आप देखिए लॉस हो रहा है, हमको क्या निकालना है, कॉस्ट प्राइस। तो ये फॉर्मूला हम यूज़ करेंगे, है ना, cost price equal to selling price plus loss. तो ये आप जो फोर फार्मूला आप देख रहे हैं ना, ये हम लोग को लर्न करना है, है ना। ये one two three four, okay, ये सेलिंग प्राइस निकालने के हैं और ये कॉस्ट प्राइस निकालने के, ये सब हम लोग पिछले वर्कशीट में कर चुके हैं। तो आइए हम लोग वही फॉर्मूला को यहाँ पे लिखेंगे। तो हमको क्या लिखना पड़ेगा यहाँ पे, आ, cost cost price equal to हम लोग लिखेंगे selling price plus loss. Clear. चलिए अब देखिए cost price, selling price plus loss, तो सेलिंग प्राइस कितना है, रुपीज़ सेवेंटी फाइव, और लॉस कितना हो रहा है, रुपीज़ ट्वेल्व। आप दोनों को ऐड कर लीजिए, आपको क्या मिल जाएगा, ये आपको मिल जाएगा सेवेंटी सेवन। ओके, तो ये क्या आ गया अपना, ये आ गया कॉस्ट प्राइस। तो ये कॉस्ट प्राइस आ गया किसका, बैग का। ओके, समझ गए हम लोग। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो ये नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, three dozen oranges were sold for rupees one hundred and twenty. एक सौ बीस रुपया में कितने ऑरेंज को बेचा जा रहा है, थ्री डजन, ध्यान दीजिए, है ना, थ्री डजन ऑरेंज को बेचा जा रहा है। कितना में, आ, ये सोल्ड किया जा रहा है ना, बेचा जा रहा है। ओके, कितना रुपया में? 120 में। If there was a loss, और क्या हो रहा है? लॉस हो रहा है। कितना रुपये का लॉस हो रहा है? तो 9 रुपीज़ का। कहता है फाइंड द कॉस्ट प्राइस, क्या निकालना है हम लोग को? Cost price of 1 dozen oranges. ये ध्यान देने वाली बात है कि हमको एक डजन का निकालना है कॉस्ट प्राइस। तो हम लोग क्या लिखेंगे? हम लोग यहाँ लिखेंगे पहले selling price of 3 dozen oranges, that is rupees 120। Loss, loss is equal to rupees 9। तो अभी हमने देखा जब लॉस हो और सेलिंग प्राइस दिया हुआ तो कॉस्ट प्राइस कैसे निकालते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में हम लोग क्या करते हैं ना, सेलिंग प्राइस में लॉस को ऐड कर देते हैं। तो हमारे पास सेलिंग प्राइस है 120 और इसमें हम ऐड कर दिए रुपीज़ 9, तो ये हमारे पास हो जाता है रुपीज़ 129। ये क्या निकल गया? ये निकल गया cost price of 3 dozen oranges. कितने डजन के? 3 डजन के। तो अभी हमको कितना निकालना है? 1 डजन का। तो 1 डजन का निकालना है तो हमको 3 से डिवाइड करना पड़ेगा। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे? Therefore, therefore cost price of 1 dozen oranges equal to, ये देखिए हमारे पास है 129, ये 3 डजन का है तो हमको 1 डजन का चाहिए, तो हम क्या करेंगे? 3 से डिवाइड करेंगे। अब 3 से आप डिवाइड कीजिए, आपको क्या मिल जाता है आप देख लीजिए, 3 4 जा 12 और 3 3 जा 9, दैट इज़ ये हमको मिल रहा है रुपीज़ 43। ये क्या निकला? रुपीज़ 43 निकल गया cost price of 1 dozen oranges. Okay, तो क्वेश्चन नंबर 9 हमारे पास है fill in the blanks. Okay, इसमें हम लोगों को फिल करने हैं। देखिए क्या कहता है, if the cost price of an article is greater than the selling price. Okay, समझ गए क्या कह रहा है कि सेलिंग प्राइस से कॉस्ट प्राइस ज़्यादा है। देखिए cost price of an article is greater, cost price ज़्यादा हो और सेलिंग प्राइस कम हो। ओके, वी हैव अ, तो हम लोग को यहाँ पे क्या होता है, लॉस होता है कि प्रॉफिट होता है, बता दीजिए। जितना मैं आपने ख़रीदा उससे कम में अगर आप बेचेंगे तो आपको तो लॉस होगा। ओके, तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, लॉस। क्लियर। सेकंड देखिए, selling price equal to cost price. Selling price निकालने का क्या फॉर्मूला है, है ना। तो सेलिंग प्राइस निकालने के दो फॉर्मूले हैं जो हम लोगों ने अभी यहाँ पे देखा है। ये देखिए, selling price cost price plus profit, selling price cost price minus loss. तो यहाँ पे जो हमारे पास है वो क्या है, माइनस है। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे, लॉस करेंगे। ये देखिए, है ना। तो सेलिंग प्राइस इक्वल टू क्या होगा, कॉस्ट प्राइस माइनस लॉस। फिर यहाँ पे कॉस्ट प्राइस इक्वल टू क्या होगा, सेलिंग प्राइस माइनस क्या करेंगे, सेलिंग प्राइस माइनस प्रॉफिट करेंगे। ओके, तो हम लोग को क्या मिल जाएगा, हम लोग को मिल जाएगा कॉस्ट प्राइस। ठीक है, ये फॉर्मूलेज है हम लोग को लर्न करने हैं। तो देखिए हमारे पास एक cost price plus cost price में हम क्या ऐड करेंगे तब जा कर के हमको सेलिंग प्राइस मिल जाएगा। ओके, बता दीजिए।
तो कॉस्ट प्राइस में हम लोग प्रॉफिट को यहाँ पे ऐड करेंगे तब हम लोग को जाके मिल जाएगा सेलिंग प्राइस। क्लियर। अब सेलिंग प्राइस में क्या ऐड करेंगे कॉस्ट प्राइस मिल जाएगा। तो सेलिंग प्राइस में हम लोग जब लॉस को ऐड करेंगे तो हम लोगों को क्या मिल जाएगा, कॉस्ट प्राइस मिल जाएगा। ओके, ये चीज़ हो गई। तो ये आप लर्न करेंगे, ये फॉर्मूले हैं जो क्वेश्चंस बनाए इसी के बेसिस पर हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। ओके, तो यहाँ पर हम लोग brain teaser को कंप्लीट कर लेते हैं। So I hope this video lesson is helpful for you. So please like this video and share with others and do some comments. Also do subscribe my YouTube channel and hit the bell icon for upcoming videos. Thanks for watching. Have a glorious day ahead.